Hello guys and welcome to Nucleon Heights Education आज का ये वीडियो हमारे लिए काफी useful रहेगा आज हमें एक basic लेकिन बहुत important concept को सीखने वाल हैं जिसे कहा जाता है electronic configuration साथ में हम सीखेंगे इसे ही related topic like extra stability of half-filled and completely filled orbitals हंट्स रून, पाउली's exclusion principle तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की तो दोस्तों हम लोग electronic configuration जैसे important topic को start कर रहे हैं by using अफबाव principle अफबाव principle को हम N plus L रोल भी बोलते हैं N principle quantum number, L as a mutual quantum number सबसे पहले गाईज एक बात धियान रखना अफबाव किसी भी scientist का नाम नहीं है अफबाव is a German word which means to build up build up का मतलब increasing order तो इस principle में increasing order का यूज करना है सबसे पहले तुम्हें वो orbitals में electron रखना है जिनकी energy कम है lower, smaller energy वाले orbitals से higher energy वाले orbitals तक electrons को fill करना है N plus L रोल भी यही बोलता है के N plus L का sum जो है जिस orbital के लिए कम है पहले उसे fill करो और जिसके लिए ज्यादा है उसे बाद में fill करो तो यहाँ पर एक statement बहुत काम आएगा देखो यह statement यहाँ पर बहुत काम आएगा electrons are filled in the increasing order of energy remember increasing order यह increasing order ज़रूर याद रखना है increasing order of energy of orbitals और value of N plus L तो N plus L या energy के increasing order में हम electrons को fill करते हैं कम energy वाले को पहले और higher energy वाले को बाद में इसका sequence याद करना generally कई लोगों के लिए difficult हो जाता है लेकिन मैं आपको एक बड़ी simple सी trick बता रहा हूँ जिससे आपके लिए यह sequence याद करना कोई भी मुश्किल नहीं रहेगा देखो बड़ी simple सी trick है सबसे पहले तुम numbers लेकलो 1,2,7 ठीक है अब एक series आगे बनाओ उपर से एक number कम करो नीचे से एक number कम करो तो यह series आज start होगी 2,3,4,5,6 एक ओर series बनाना है first digit और last digit को हटा दो क्या बचेगा 3,4,5 एक ओर series बनाओ जिसमें first और last digit को हटा दो तो बचेगा स्रिफ 4 पहली series में सब के साथ S लगा दो second series में सबी के साथ P लगा दो third में D last series में F लगा दो SPDF 4 orbitals electron जा fill करना start करो सबसे पहले 1S में करना 1S के बाद आजाना 2S में 2S के बाद 2P and then 3S remember 2P then 3S then इसके बाद 3P and 4S 3P के बाद 4S आएगा फिर आएगा 3D, 4P and 5S फिर 4D, 5P and 6S then 4F, 5D, 6P and 7S मतलब जब हम electron fill करना start करेंगे तो आप देख सकते हो सबसे पहले electron जाएगा 1S में 1S के बाद आएगा 2S, 2S के बाद 2P, 3S ये पूरा sequence एक बार आप proper तरीके से इसको देखना हमने कैसे सीरीज बनाई है सीरीज का sequence मैं लिख भी रहाँ साइड में सबसे पहले हमें smaller energy वाले orbital को लेंगे 1S को 1S से जादा energy आती है 2S की तो 2S इसके बाद fill करा जाएगा then 3S 2S के बाद 2P then 3S 3P then 4S and 3D देखो गईज वैसे 1S से लेके 3D तक most of these students को याद रहता है बार बार ये सीरीज बनाई है वो भी हमारे लिए practically possible नहीं है तो 1S से लेके 3D तक तो आप लोग 2-3 बार अभी examples में करवाऊंगा याद हो जाएगा after 3D याद करने में कुछ लोगों को काफी students को problem आती है इसकी एक बिल्कुल simple सी trick है क्या trick है देखो 1S से लेके 3D तक तुम लोगों ने लिखा practice करी याद हो गया after 3D तुम्हें लिखना है number 45 फिर एक number बढ़ा दो 456 then 4567 तो चलो लिखना शुरू करते है 3D के बाद मैंने लिखा 45 फिर इसके बाद आ गया 456 फिर इसके बाद series क्या है 456 एक और number बढ़ा दिया 7 4 जब first time आया था तो S लगा जब 4 second time आएगा तो लगेगा उसमें P तो ये हो गया 4P orbital 4P के बाद 5 यहाँ पहली बार दिख रहा है तो S लगाना है हमें 5S फिर उसके बाद ये आ जाएगा हमारे पास 4D 5 second time आ रहा है तो P 6 पहली बार आ रहा है इससे पहले कहीं भी मैंने series में 6 को नहीं लिखा था 6 पहली बार आ रहा है तो उसमें S orbital लगेगा आ चुका है अब 5 numbers जो आएगा उसमें क्या लगाएंगे हम D 5D 6P and 7S तो ये जो मैंने आपको sequence लिख कर दिया है यह आपके लिए बहुत useful रहेगा आप चाहो तो इस pattern से याद कर लो या ऐसे याद कर लो एक ही बात है यार कोई difference नहीं है तो 1S से लेके 3D तक तो कोई problem नहीं हाती है and after 3D तो मैं ये sequence use करना है 4,5 4,5,6, 4,5,6,7 remember ये बहुत special रहेगा आपके लिए अब एक होड ज़रूरी information हम लोग ये बात जानते हैं कि orbitals like S, P, D, F S, P, D, F S, P, D, F में maximum number of electrons याद रखना भी बहुत ज़रूरी है S में single orbital होता है S sub shell में तो उसमें maximum electron 2 आते हैं P में maximum 6 electron D में maximum 10 और F में maximum electron जो आ सकते हैं वो होते हैं 14 तो ये भी याद रखना बहुत ज़रूरी है अब सबसे पहले example start करने से पहले आप लोग इसका एक screenshot ले लो और उसके बाद फिर हम लोग example start करते हैं हाँ guys screenshot लेने के साथ अगर आप नए हो 11th class के हुआ तो या आप अगर इस topic को first time पढ़ रहे हो तो copy pen ज़रूर साथ में रखना pause करते जाएंगे हम और practice भी साथ करते जाएंगे तो जल्दी से screenshot लें आप लो चलिए तो शुरुआत करते हैं कुछ example से यह sequence मैंने अभी यहीं लिखा रहे ने दिया है अभी इसका कुछ use करना है तो हम लोग example से जो start करना है बिल्कुल basic example sodium को ले रहे हैं जिसका atomic number 11 है sodium का और neutrality देख लो आप लो कोई plus minus नहीं है मतलब 11 ही electron है जितना atomic number उतने electron तो electron को fill करना ही तो electronic configuration कहलाता है मुझे sodium की 11 electron fill करके बताना है कि कौन-कौन से orbitals में electron fill हो रहे हैं तो सबसे पहले मुझे लिखना होगा least energy वाला atomic orbital that is 1s तो मैं लिख रहा हूँ 1s s में maximum 2 electrons आते हैं तो इसकी पार में मैंने लिखा 2 1s के बाद लिखना है मुझे 2s s में maximum 2 आते हैं चाहे वो 1s हो, 2s हो, 5s हो कोई सब भी ऐस हो 2s के बाद आएगा 2p p में maximum आते हैं 6 electron चलो 6 लिख दिये count कर लेते हैं 11 फिल करना है, कितने फिल कर चुके हैं 2 प्लस 2 4, 4 प्लस 6 10, 10 फिल कर चुके हैं भाई यह एक ही बचा है, only 1 electron रिमें, 2p के बाद आता है 3s, s में maximum 2 electrons आते जरूर हैं, लेकिन हमारे पास single electron बचा है तो हम 3s में लिखेंगे 1 that's it, होगी configuration complete आप देख सकते हो 11 electron फिल करना है 2 प्लस 2 4, 4 प्लस 6 10, 10 प्लस 1, 11 चलिए एक और example पर आते हैं हम लोग हमारा next example है calcium atomic number 3D configuration लिखना स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले लिखना है मुझे 1s, s में maximum 2 electron, फिर इसके बाद आता है 2s, s में 2 electrons maximum, then 2p, 6 इसके बाद आएगा 3s, s में 2 electron 3p, p में maximum आते हैं, 6 electron एक बार count कर लो, तुम्हें 20 electron फिल करना है, तुमने कितने फिल कर दिया है 2 प्लस 2 4 प्लस 6, 10, 10 प्लस 2 12 होता है, 12 प्लस 6, 18 20 electron में से 18 फिल कर चुके है, अब इसके बाद 3p तक जा चुके है, हम 3p के बाद क्या आएगा, 4s s में maximum 2 electron आते हैं मैंने 2 रखे और ये होगा, इसके 20 electrons, आप calculate कर सकते हो चलिए next example पे आते हैं, iron पर, अब थोड़ा सा atomic number बढ़ाते जाते हैं, iron atomic number 26 सबसे पहले configuration में लिखेंगे 1s, s में 2 electron 2, 3p 6 then 4s 2 count कर लो एक बार 26 में से कितने fill कर लिए है 2 plus 2, 4 plus 6 10, 10 plus 2, 12, 12 plus 6 18, 18 plus 2, 20 बचे 6 electron, d में maximum आते हैं, या दे को 4s के बाद लिखना है 3D, पहले 4s के electron आएंगे, उसके बाद electron fill करेंगे 3D में तो 4s के बाद मैंने लिखा 3D 20 electron fill कर चुका हो, मेरे पास स्रिफ 6 बचे हैं, only 6 electron remain, d में maximum 10 आते हैं, लेकिन 6 electron बचे हैं तो 6 लिख दो, तो ये हो गया 3D 6, guys आप लोग भी सांथ में practice करते चलना, अगर आप नए हो तो बहुत जरूरी है आपके लिए, चले एक्जांपल करते हैं next example, ZN zinc, atomic number 30 अब zinc का concept ये है zinc में atomic number 30 है आप लोग अगर वीडियो पॉस करके खुद से करो, तो बहुत अच्छा रहेगा ये I hope आप लोग ने पॉस करके practice करी होगी, try करा होगा मैं एक बार लिख कर बता देता हूँ zinc atomic number 30, 1s2, 2s2, 2p6, 2p6 लिख दिया, 2p के बाद क्या लिखना है मुझे 3s2, 3p6 4s2, 3d10 अगर आप configuration देखोगे तो zinc में आएगा last में 4s2, 3d10 last electron D में जा रहा है remember ये D block का मेंबर है transition metal transition elements को belong करता है, iron तो pure transition guys यहाँ तक तो यह आप लोग ने note कर लिया है, I hope इसे भी साथ में note करते जाओ, अभी हम और बड़ी configuration पर आते जाएंगे फिलाल आप इसका screenshot लो और इसे note कर लो तो guys यहाँ पर first 4 examples, three of 4 examples के बाद, मैं next example पर आता हूँ, iodine atomic number 53, देखो कुछ भी problem नहीं है, atomic number कितनी बड़ा कर देने हैं, यह sequence मत बूलना तो सबसे बिले start करना है, यहाँ पर 1s से तो यह आजाएगा, 1s2 then 2s2, 2p6 2p के बाद क्या आना है 3s2, 3p6 4s2 3d10, तो d में अगर 10 है तो यहाँ तक 30 electron हो जाते हैं आप calculate कर सकते हो 3d10 के बाद क्या आएगा 3d के बाद आएगा, 4p 6, यह होगा 36 electron, 4p के बाद आएगा, 5s2 36 or 2 38 5s के बाद आएगा 4d, तो 4d में मुझे 10 electron रगना है, क्योंकि d में maximum 10 आते हैं, यहाँ तक 38 थे, 38 plus 10 होगा है, 48 4d के बाद क्या आएगा, 5p मेरे पास 48 electron already fill कर दिये मैंने, मुझे अब कितने fill करना है, 53 में से 48 तो आगए बचे स्रिफ 5 electron तो वो 5 electron आजाएंगे 5p में, that's it तो यह iodine की configuration है, और इस configuration में ध्यान रहे last shell है 5 5th shell है, last orbital जो है, वो है 5p p orbital है, मतलब p block को belong करता है iodine, तो यह बहुत important है, और ध्यान रहे, sequence बता रहा हूँ है 3D पहले fill करा 3D बाद में fill करा जाता है 4S पहले fill करा जाता है, अगर किसी book में आप ऐसा लिखा हुआ देखते हो न कि 3D पहले है, 4S बाद में वो गलत नहीं है, वो भी क्योंकि books में भी यही sequence follow होता है, बस वो से proper order में करके लिख देते हैं, after complete filling, तो guys यह बहुत important है चलो एक और example करते हैं, हम लोग mercury का, mercury atomic number 80 मैं आप लोगों से यही बोलूँगा, mercury atomic number 80 मैं solve करने वाला हूँ, लेकिन इससे पहले आप लोग वीडियो को pause करो और एक बार खुछ से try करो mercury atomic number 80 ओके, तो I hope आप लोगोंने try करा हूँ चलिए start करते हैं, सबसे बेले हमें 1s से start करना है 1s2, 2s2, 2p6 3s2 3p6, 4s2 3d10, देखो यहां तक तो होगा 30 electron, 3d 80 हैं भी तो 30 होगा आगे चलते हैं हम लोग 3d के बाद आता है 4p 4p6 फिर इसके बाद आता है 5s एसमें 2 electron, फिर आता है 4d, 10 electron 5p6 यहां तक 54 electron होगा है, 54, 5p तक 5p के बाद आएगा 6s2 56 electron होगा है यहां तक 56, 6s के बाद आएगा 4f तो 56 electron तो यहां तक होई गए थे 56 के बाद 4f को पूरे ही फिल कर दू 14 electron 56 और 14 होते हैं 70 यहां तक 70 electron हो 70 होगा है, फिर 4f के बाद आएगा 5d 70 होगा है d में maximum 10 आते हैं और मेरे पास भी 10 ही बचे हैं, तो मैं d में completely फिल कर देता हूँ d sub shell को तो यह हो गया 5d 10 और यह हो गई mercury की configuration तो गाई इसकी practice करना है इसका screenshot लो फिर हम ions की configuration पर आते हैं और extra stability पर आते हैं चलिए electronic configuration के एक और concept को हम समझते हैं completely filled and half filled orbitals are extra stable they are more stable than a normal orbital अगर कोई orbital completely filled हो या half filled हो तो वो होता है extra stable मैं आपको example देकर समझा रहा हूँ क्या है यह concept देखो nitrogen atomic number 7 oxygen atomic number 8 configuration लिखना स्टार्ट करते हैं nitrogen की तो आएगी 1s2, 2s2, 2p3 p orbital में maximum 6 electron आते हैं लेकिन 6 आएँगे तो extra stable है या 6 का half होगा तो extra stable है यहाँ p में 3 electron है मतलब यह है extra stable वहीं oxygen की configuration लिखेंगे 1s2, 2s2 तो यह आएगा 2p4 यह normal है यह extra stable बिलकुल भी नहीं है यही reason है कि nitrogen की ionization enthalpy oxygen से बहुत ज्यादा होती है क्योंकि nitrogen होता है nitrogen के पास है extra stable orbital या extra stable configuration अब हम कुछ D-block के member के कुछ cases देखते हैं जो बहुत special हो जाते हैं especially in D-block जैसे अगर हम देखें chromium काफी special example है इस पे star लगा रहा हूँ है copper यह भी काफी special example इस पे भी star लगा रहा हूँ direct exam में आता है तो chromium की configuration जब हम लिखेंगे तो आएगा 1s2, 2s2, 2p6 3s2, 3p6 4s2, 3d4 होना चाहिए था लेकिन नहीं होता क्योंकि 4s का electron जाता है जम करके 3d में तो यह हो जाता है 4s1, 3d5 क्योंकि d orbital d में या तो 10 हो तो extra stable होगा या 10 का half हो 5 तो extra stable होगा तो d में 4 आ रहे थे हमने 4s के electron को जम करके 3d में shift कर दिया तो यह हो गया अब extra stable यह special कैसे और गाईज यह बात ध्यान रखना यह condition d block के member के साथ ही है हम p block में यह काम नहीं कर सकते है d block के member के साथ है क्योंकि इनका last d और s sub shells जो है उनकी energy काफी कम होती काफी equal energy होती है तो close होते है अगर d में 4 दिखें तो इसको 5 कर देना अगर d में 9 दिखें तो 10 कर देना उसके अलावा कभी jump मत कराना shift मत कराना ऐसा विलकुल मत करना के d में 6 है तो आपने उसको एक electron ही निकाल दिया 5 कर दिया तो d में 4 electron है तो हमने 4s का एक electron देकर 5 करा चलो copper की configuration देखते है 1s2, 2s2, 2p6 3s2, 3p6 4s1, 3d10 होना चाहिए था 4s2, 3d9 लेकिन है यह 4s1, 3d10 तो ये दोनों example आपके लिए काफी special है silver में भी लगबा यही condition देखने को मिलती है तो आप लोग इसका screenshot लो फिर हम आगे बढ़ते हैं चली तो configuration के एक और concept को समझते हैं electronic configuration of iron iron क्या होते हैं अगर कोई atom, neutral atom electron release कर देता है तो वो cation बन जाता है जितने positive charge आते हैं उतने electron कम है उसके पास atomic number के comparison उतने कम है और अगर electron accept करता है तो negative charge आता है anion बन जाता है जितने minus charge होते हैं उतने electron तुम्हें increase करना है from atomic number तो यहाँ पर एक बड़ा simple सा example देख लेते हैं हम लोग chloride ion CL negative वैसे अगर मैं देखू chlorine का atomic number 17 होता है मतलब इसके पास 17 electron है लेकिन CL negative 1 minus का मतलब atomic number से 1 electron बढ़ाना पड़ेगा इसके electron है 18 यहाँ लिखना है मैं ऐसे bracket में ऐसी लिखना है अगर मैं atomic number की जगा इस जगा electron 18 कर दूँगा तो यह गलत हो जाएगा क्योंके atomic number अभी भी 17 है electron बढ़के इसके 18 हो चुके 18 फिल कर सकते हैं कोई problem नहीं है क्या configuration आएगी 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 हो गए 18 electron जब negative charge आता है तो configuration को लिखना कोई मुश्किल काम नहीं होता है लेकिन जब positive charge आता है तो थोड़ा सोच समझ के लिखना पड़ता है for example पहले एक neutral item बता दू zinc क्या configuration है इसकी 1s2, 2s2, 2p6 3s2, 3p6 4s2, 3d10 देहान रहे दोस्तों इसका configuration में जो last shell देख रहा है वो यह है 4 remember भले ही उसको पहले लिखा है लेकिन last shell वही है अब अगर मुझे zn plus 2 की configuration लिखनी है plus 2 का मतलब मुझे इसके 2 electron कम करना है तो atomic number 30 था मतलब 30 electron थे अब plus 2 आ गया मतलब इसके 2 electron कम हो गया 28 हो गया वो 2 electron मैं यहां कहां से remove करूँगा तो मैं remove करूँगा from last shell that is 4s जब भी electron निकालना हो तो 4s से start करना last shell से start करना उसके बाद जाना second last पर that is 3D पर तो इसकी configuration क्या होगी 1s2, 2s2, 2p6 3s2, 3p6 4s, 0 3d10, still 3d10 यह अपनी atomic और ionic form दोनों में d10 configuration शो करता है तब ही तो non transition कहलाता है यह zinc बहुत special है चलिए एक और example देखते हैं हम लोग iron और उसके बाद हम iron से निकालेंगे fe plus 3 configuration तो iron की configuration देखते हैं तो 1s2, 2s2, 2p6 3s2, 3p6 4s2, 3d6 लेकिन अगर मुझे 3 electron कम करना है तो 3 electron कम करने के लिए 3 positive मतलब 3 electron कम करना है तो कहां से कम करेंगे last shell से start करो 4s से पहले 4s के electron निकालो फिर उसके बाद आजाओ 3d sub shell पर तो 2 electron निकालेंगे 4s से तो ये हो जाएगा 4s 0 और 1 electron क्योंके plus 3 है 3 निकालना है तो 2 निकाले 4s से और 1 निकाला 3d से तो 3d 5 और बाकी की configuration 1s से लेके 3p तक बिलकुल सेम रहेगी तो ये बड़ा simple सा concept है आयन की configuration निकालने का कैटायन में ध्यान रहे last sub shell जो है न उससे electron remove करना start करना फिर second last sub shell पर जाना तो ये आपके लिए बहुत useful रहेगा अभी इस पर और काफी important concept हम discuss करेंगे जब तक इसका screenshot हो तो guys electronic configuration में अफबाव principle या n प्लस l रूल से electrons को fill करना तो सीख लिया लेकिन उन electrons को exactly orbital में कैसे fill करा जाएगा ये बताता है हंट्स rule हंट्स rule का कहना है कि जब भी आप किसी sub shell के orbital sub shell मालो तुमारे पास p sub shell है p में 3 orbitals होते हैं suppose ये 2p है और यहां electrons 3 हैं तो हंट्स rule का कहना है कि किसी भी sub shell के orbitals में electrons ऐसे fill करो कि तुम्हे maximum number of unpaired electrons मिले unpaired मतलब single electrons और अगर extra electron हो तो last में उनकी pairing करो यही यहां लिखा हुआ है electrons are distributed among the orbitals of a sub shell to give maximum unpaired electron then their pairing begin बाद में हमें उनकी pairing कर नहीं है अगर p में 3 electrons हैं और मैं 3 electrons को 1, 2, 3 ऐसे लिखता हूँ तो यह method तो correct है लेकिन अगर p के 3 electrons को मैं ऐसे लिखता हूँ 1, 2, 3 तो यह incorrect method है यह बिल्कुल wrong method है similarly हमें पता है D, D में 5, D sub shell में 5 orbitals होते हैं अगर D में suppose 6 electron है और मैं ऐसे fill करता हूँ 1 by 1 1, 2, 3, 4, 5 पहले तो मैंने कोशिश करी जितने unpaid electron में लें 1, 1 करके fill करा अभी भी electron बचा है तो अब मैं इसकी pairing करना शुरू कर दूँगा 6 और यह correct method है और अगर D sub shell के electrons D में 5 और D sub shell में 5 orbitals होते हैं and we have 6 electrons अगर मैं ऐसे fill करता हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो guys यह incorrect method है बिल्कुल गलत method है तो इस बात का ध्यान रखना orbital में electron single occupy होना चाहिए और अगर extra electron है तो बाद में उसकी हमें pairing करनी है It is one of the very useful method Hunts rule तो आप लोग इसका screenshot ले सकते हो और try करो जितने examples मैंने बताए हैं उन examples में orbital diagram बना कर भी उनको try करो So finally guys आप लोगों को इस वीडियो अगर पसंद आया है इसकी पहले तो बहुत जादा practice करनी है बहुत useful concept है Pauli's exclusion principle अभी हम लोग इस वीडियो में नहीं cover करेंगे वो cover करेंगे quantum numbers के साथ जो जल्दी आप लोगों को मिलने वाला है तो आप लोग हमारे इस channel को अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो बिल्कुल like करें, subscribe करें, share करें और बहुत important बात आप comment करना ना बूलो जहां पर भी आपको कोई topic में query आती है तो बिल्कुल आप हमारे comment box में जाकर बता सकते हो किया आपको query है और कौन सा topic आप चाते हो जिस पर हम वीडियो बनाएं So that's all for today and thank you very much All for today